नमस्कार दोस्तों महुराकिस और आप देखने टिक्निक ग्यान चैनल तो आपको बहुत बुस्वागत इस प्लेट फार्म गे उपर और आज हम बात करने वाले हैं तो दोस्तों जैसा कि हम आपर बात कर रहे हैं ओप्रेटिंग सिस्टम की आपके पास एक कंप्यूटर या फिर आपके पास एक मोबाइल फोन या फिर एक वह सबी के अंदर जो है थोड़ा बहुत ओपर होता है जिस जितनी उसकी जो है क्यपस्टी आपर होती है उसी साब से उसका भी जो है एक उप्रेटिंग सिस्टम बनाया जाता है शुरुवात में जब कंप्यूटर आये थे तब काफी दिनों तक के उनके पास जो है कोई उप्रेटिंग सिस्टम नहीं था वो दोस्ते और कमांड पर मिट के उपर चलते हैं मतले हैं साधारन साव उप्रेटिं करने लगें लेकिन यह ओपरेटिंग सिस्टम कंप़नी बनाती यह फिक्स होता उसके अंदर कुछी इंक्सिता नहीं होता जितना मतलब भे ऑपरेटिंग सिटम या फिर ओस उता जैसे माली जिए विंटोस 7 है इदर Blackberry का software है उदर Apple है उसका Mac है Linux है कापी सारे मतलब अलग अलगे यहाँ पर operating system है Mac और Android जो है आजकल कुछ ज्यादा यहाँ पर काम मतलब कर रहे हैं तो यह दोनों भी जो है एक operating system आपको सीधी सी बासाम में समझा देता हूं कि operating system दरसल काम क्या आता है माल लीजी आपके पास है एक car तो पूरी car जो है एक hardware है और उसे आप चला रहे हैं तो आप जो है उसके operating system हो जाते हैं मतलब उसे operate कर रहे हैं उसे चला रहे हैं उसे जो है command दे रहे हैं उसे साबसे वह hardware जो हील रहा है आप brake लगाते हैं गाड़ी रुख जाती है आप मतलब accelerator दबाते हैं गाड़ी दोडने लगती है तो मतलब आप जो है उसकी operating system इसी साब से किसी भी hardware को चलाने के लिए जैसे कि मानले जी आपके पास एक mobile है उसके अंदर है Android वर्जन जैसे 5.1 है 6.0 मार्स मालो वर्जन है 7.0 8.0 और यो वर्जन है काफी सारे जो आजकल operating system आयो यह सब operating system ही है और यह आपके और उस hardware के बीच में रहते हैं आप इदर से order देते हैं और वो जो है hardware को उदर से चला देत को यह होती है audio IC मतलब audio IC को वो order देता है कि यह जो फाइल है इस परकार से जो हो से प्ले करना है उसी साब से जो स्पिकर हो जो है signal दे देता और इस पिकर जो है वहापर sound निकालने लगता है इसे साब से जो है कि operating system का यहाँ पर काम होता है अगर आपके पास एक computer computer के अंदर नहीं है तो वह तो सिरफ एक मतलब डबे जैसा ही आपर होगा खाली डबा किसी काम का मतलब वो नहीं है तो इसी साब से मतलब यह operating system का निर्मान हुआ अब आप सोच रहे हैं कि operating system जो fix आता है computer के अंदर मतलब Windows है वो fix आती है उसके बाद आपको जरूरत होती है कुछ एक्स्ट्रा operating system की तो वह भी आपको मिल जाते हैं software के रूप में जैसे आपने डाली है Microsoft copies या फिर को VLC player है काफी सारे player डालते हैं या फिर टाइपिंग वाले कुछ टूल डालते हैं या फिर और मतलब गेम बगेरा जो है computer में खेलते हैं वह भी सब एक प्रकार की operating system सब्सक्राइब करने के लिए यहां पर काम में आता है तो एक hardware को कनेक्ट करने के लिए जिस चीज की यहां पर जरूरत होती है बीच में hardware को चलाने के लिए स्पेसलिग जो की काफी सरल तरीका हमारे लिए बं गजाता है नोर्मल के आधार पर तुस K though यहां पर operating system बोला जाता है अगर operating system नहीं होता है तो यहां पर है सब कुछ्छ यहां पर ज्यादा मुस्किल कील रूजाता है और ये आपको मिलते रहेंगे अगर आपका कोई सवाल है कोई सुझाव है तो नीचे कमेंट बोक्स में लिखकर मुझे बता सकते हैं पूछ सकते हैं या फिर सकते हैं मेरे फेस्बुक पेज पर तब तक के लिए जैहिन और बंदे मात्रम